तो आज की इस वीडियो में हम एक एक्सपेरिमेंट करके देखने वाले हैं। जैसा कि आपको पता ही है, यहाँ पर wazirx ने हमें डिपॉजिट करने के लिए, INR deposit करने के लिए दो ऑप्शंस दे रखे हैं। एक तो इंस्टेंट डिपॉजिट का ऑप्शन है, एक wazirx P2P का भी ऑप्शन है और एक तीसरा ऑप्शन भी है wazirx से बैंक ट्रांसफर करके डिपॉजिट करने का INR। तो ये देखो, एक, दो और तीन, standard deposit, instant bank transfer और wazirx P2P। तो P2P हमें नहीं करनी है, हम इन दोनों ऑप्शंस में से, इन दोनों में ही बेसिकली इसका इस्तेमाल करके INR deposit करेंगे और देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन जो है वो पहले हमारा INR deposit करवा देता है। क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, पहले इसमें तो टेन रुपीज़ की जो फीस लगा करती थी, अब वो यहाँ पर इन्होंने कुछ वक्त के लिए वेव कर दी है, वेव्ड कर दी है। मतलब अभी वो कुछ वक्त के लिए फीस एक भी रुपये हमें नहीं देनी पड़ रही यहाँ पर। और इसमें एक और चीज़ है कि यहाँ पर हमें NEFT या RTGS, इन्हीं दोनों बैंक ट्रांसफर मोड्स का इस्तेमाल करके डिपॉजिट करना होता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, जो स्टैंडर्ड डिपॉजिट होते हैं इसमें आप NEFT, RTGS या IMPS दोनों ही, मतलब तीनों में से किसी का भी इस्तेमाल करके डिपॉजिट कर सकते हैं। यहाँ पर दो का ही होता है और यहाँ पर पहले फीस भी लगती थी, यहाँ पहले से ही फीस नहीं लगती, लेकिन अब दोनों में ही फीस नहीं लग रही है, तो दोनों में ही हम पैसे डिपॉजिट करेंगे। इस वाले मेथड का इस्तेमाल करके दो सौ रुपये और इस वाले मेथड का इस्तेमाल करके तीन सौ रुपये। तो हम ऐसे करके पाँच सौ रुपये यहाँ पर डिपॉजिट करेंगे और देखेंगे कि कौन से वाले मेथड से, इससे या इससे पैसे पहले डिपॉजिट हो गए। तो फिर जाहिर सी बात है जिससे पहले डिपॉजिट होंगे उसी का इस्तेमाल करेंगे आगे से। तो ये एक्सपेरिमेंट हम करके देखने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक दो बातें बता देता हूं जो आपको ध्यान रखनी है बहुत ज़्यादा, नहीं तो फिर बाद में आपको दिक्कत होगी। अगर आप ये वाला या ये वाला, इन दोनों में से कोई सा भी डिपॉजिट मेथड इस्तेमाल करते हैं wazirx में डिपॉजिट करने के लिए, तो आपका जो wazirx P2P है, ये नीचे वाला ऑप्शन, और crypto विड्रॉल्स का जो ऑप्शन है, अगर wazirx में आपके पास कोई crypto है, आप चाहते हैं बाइनेंस में ट्रांसफर करना, तो वो चीज़ बंद हो जाएगी, यहाँ पर ब्लॉक हो जाएगी। मैं दिखा देता हूँ इस पर क्लिक करके, यहाँ पर क्लिक करके पहले तो इन लोगों ने यहाँ पर यही लिख रखा है कि NEFT RTGS का ही इस्तेमाल करें, UPI app का या IMPS का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो फिर दिक्कत आ जाएगी। और जो बेसिक सी बात है, जो आपने wazirx के अंदर बैंक अकाउंट दे रखा है उसी से ही डिपॉजिट करें। अगर किसी दूसरे बैंक अकाउंट से कर दिया डिपॉजिट तो, तो वो रिजेक्ट हो ही जाएगा आपका। सात आठ दिनों बाद फिर वो पैसे वापस मिलेंगे आपको, रिफंड मिलेंगे, जिसके लिए आपको wazirx हेल्प एंड सपोर्ट पे जाना पड़ेगा, रिक्वेस्ट उन्हें करनी पड़ेगी, तब जाके वो रिफंड प्रोसेस चालू होगा। तो यहाँ पर ये बात तो हो ही गई, शो बैंक डिटेल्स। और ये देखो यहाँ पर पहले ही लिख रखा है crypto विड्रॉल्स, मतलब wazirx टू कहीं और crypto ट्रांसफर का, wazirx से crypto ट्रांसफर आपका बंद हो जाएगा और P2P भी बंद हो जाएंगे। और अगर किसी और बैंक अकाउंट से करा तो ऑब्वियस सी बात है वो भी आपका रिफंड मिलेगा, वो नहीं होगा डिपॉजिट। और NEFT RTGS से ही करना है। तो ये वाला तो इस ऑप्शन में है जो इंस्टेंट वाला है इसके अंदर, और दूसरे वाले के अंदर भी ऐसी ही गाइडलाइंस दे रखी हैं जिनका ध्यान हमें रखना ही पड़ेगा।
ये देखो ये दूसरा वाला है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि दिक्कत बाद में ना हो, I acknowledge this. और यहाँ पर ये देखो जैसे शो बैंक डिटेल पे जब आप क्लिक करते हो तो इसमें भी यही दे रखा है कि crypto विड्रॉल्स और पी टू पी बंद हो जाएंगे, और अगर किसी दूसरे बैंक अकाउंट से कर दिया तो वो भी आपका नहीं होगा, कैंसिल हो जाएगा। और wazirx registered phone number transaction करते टाइम जरूर डाल देना, जिससे फास्टर हो जाए। अगर आप नहीं भी डालते हैं, मिस कर जाते हैं फ़ोन नंबर जो रिमार्क होता है उसमें, तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। लेकिन ये जो ट्रांसफ़र मोड है, ये स्टैंडर्ड ट्रांसफ़र मोड, ये थोड़ा सा अलग है। इसमें क्या होता है, अगर आप बेनिफिशियरी सब ऐड वैड करके सारी डिटेल्स डाल के अपने बैंक की ऐप से जब मतलब ट्रांसफ़र करते हैं, उसके बाद आपको नीचे आकर यहाँ पर जो आपने अमाउंट डिपॉजिट करा था वो डाल के, ट्रांजैक्शन आईडी डाल के, डेट डाल के और I have transferred पे क्लिक करके सबमिट भी करना होता है। तो यहाँ पर ये जो स्टैंडर्ड डिपॉजिट है, स्टैंडर्ड डिपॉजिट के अंदर आपको क्या करना होता है, डिपॉजिट करके फिर आके जो अमाउंट है वो और आपकी ट्रांसफ़र आईडी जो रेफरेंस नंबर होता है वो और डेट वगैरह वो डाल के दोबारा से इन्हें मतलब बताना पड़ता है कि मैंने डिपॉजिट करा है। लेकिन इंस्टेंट वाले में क्या है, इसमें कुछ नहीं बताना पड़ता, आप डिपॉजिट करते हो सिंपल सा यहाँ पे क्लिक करके शो बैंक डिटेल डिपॉजिट करते हो और बस आपका काम पूरा हो जाता है, कुछ भी वापस आके नहीं डालना होता। तो आओ ट्रांसफ़र करते हैं दोनों से ही। मैं आपको एक बार दोबारा बता देता हूँ कि ये जो, एक सेकेंड, ये वाला जो ऑप्शन है इसका इस्तेमाल करके हम तीन सौ रुपये डालेंगे, ठीक है, इंस्टेंट बैंक ट्रांसफर से। तो ये ध्यान रखने वाली बात है, इसका इस्तेमाल करके तीन सौ रुपये डालेंगे, इसका इस्तेमाल करके दो सौ रुपये डालेंगे। हालांकि यहाँ पर लिमिट तो हज़ार रुपये की लिख रखी है, लेकिन हम दो सौ ही रुपये डालते हैं। मैंने कई बार ट्राई करा है, ऐसे सौ रुपये दो सौ रुपये का भी डिपॉजिट सक्सेसफुली हो जाता है और फीस दोनों में ही नहीं लग रही है। तो आओ देखते हैं एक्सपेरिमेंट करके।
A few moments later.
मैंने दोनों ही मेथड से यहाँ पर जो फंड्स हैं वो ट्रांसफर कर दिए हैं। तीन सौ रुपये इंस्टेंट वाले ऑप्शन से, यानी कि ये वाले ऑप्शन से, और दो सौ रुपये जो स्टैंडर्ड वाला ऑप्शन है, यानी कि इस वाले ऑप्शन से। मैं आपको ये बैंक की यहाँ पर रिसीट दिखा रहा हूँ, ये देखो दो सौ रुपये स्टैंडर्ड डिपॉजिट से मैंने ट्रांसफर करे, बारह बज के उनतालीस उनतालीस मिनट पे अभी हो रहे हैं, बारह बज के आपको दिखा देता हूँ मैं फोर्टी थ्री, बारह बज के तिरालीस मिनट हो रहे हैं। तो बारह बज के उनतालीस पे मैंने कर दिए थे दो सौ रुपये, और यहाँ पर बारह बज के छत्तीस मिनट पे कर दिए थे तीन सौ रुपये इस वाले इंस्टेंट वाले में। तो अब देखते हैं wazirx के अंदर जो डिपॉजिट सक्सेसफुल होने में, डिपॉजिट यहाँ पर wazirx में पहुंचने में कितना टाइम लगता है, वो अब यहाँ पर देखने वाली बात होती है। मैं आपको एक बार wazirx में भी जाके दिखा देता हूँ जो ट्रांसफ़र की जो एक चीज़ होती है, ये देखो यहाँ पर, क्योंकि मैंने जो प्रोसेसिंग टाइम यहाँ पर दो सौ रुपये इसलिए लिख के आ रहा है क्योंकि जो स्टैंडर्ड डिपॉजिट होता है उसके अंदर हमें जाके वापस जो रेफरेंस आईडी होती है वो वापस ला के डालनी पड़ती है, तो वो इसीलिए यहाँ पर प्रोसेसिंग में लिख के आ गया। लेकिन इंस्टेंट में नहीं होता ये वाला ऑप्शन, तो वहाँ पर वो इंस्टेंट के जो तीन सौ रुपये हैं वो अभी यहाँ पर मेंशन होके नहीं आ रहे हैं।
तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी मैंने आपको दिखाई दिया कैसे कैसे बारह बज के छत्तीस मिनट और बारह बज के उनतालीस मिनट ऐसे ऐसे ट्रांजैक्शन करी थी मैंने। स्क्रीनशॉट के जरिए मैं आपको दिखा दूंगा कितना कितना टाइम लगा दोनों ही ट्रांजैक्शंस को सक्सेसफुल होने में। पूरा एकदम डिटेल में आपको पता चल जाएगा कितने मिनट या कितने घंटे कितना टाइम लगा, वो आपको पता चल जाएगा। बाकी एक दो बात आपको यहाँ पर ध्यान ये रखनी, और ये है स्टैंडर्ड वाले का दो सौ रुपये। तो यहाँ पर रिमार्क में मैंने अपना फ़ोन नंबर डाल दिया था, देखो मैंने इसे ब्लर कर रखा है, मतलब हटा रखा है, इसे मिटा रखा है। यहाँ फ़ोन नंबर मैंने डाल दिया था, उन लोगों ने कहा है कि फ़ोन नंबर अपना डाल दो फास्टर ट्रांजैक्शन के लिए। और ये मैंने I am P S से ही करी थी ट्रांजैक्शन, और यहाँ पर ये रेफरेंस नंबर भी आप देख सकते हैं। बाकी ये वाली जो थी वो एन ई एफ टी से ट्रांजैक्शन करी थी जो इंस्टेंट वाले में थी। तो इस तरह से मैंने कर दिया ट्रांजैक्शन। अब देखते हैं कितना क्या टाइम लगता है। बाकी अगर इस वीडियो में से आपको कुछ भी जानने को मिला, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलो, पहली लिंक है डिस्क्रिप्शन में। बाकी अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।